नमस्कार, आप देख रहे हैं WHITE PAPER और मैं हूं आपके साथ आशा सरमाल। चलिए शुरुआत करते हैं WHITE PAPER की बड़ी अपडेट के साथ ही शुरुआत करते चले। लगातार आप देखिए पीडीपी पार्टी पर किस तरह से एक बड़ा एक्शन किया गया है। Jammu Kashmir विधानसभा के अंदर विवाद हुआ और पीडीपी के नेता वहीदुर रहमान परा पर संगीन आरोप लगाए गए हैं। विशेषाधिकार हनन के यहां पर आरोप लगे हैं विधानसभा में। यहां पर आप देखिए जो भाषण 8 नवंबर को दिया गया था, अब 7 दिनों में जवाब देने के लिए भी समय सीमा तय की गई है। बताते चले कि यहां पर National कॉन्फ्रेंस के विधायक नजीर अहमद खान ने आरोप लगाया है। नजीर अहमद खान ने विशेषाधिकार हनन का आरोप लगा दिया है। और ये भी बताते चले कि यहां पर आप देखिए वहीदुर रहमान परा पर विशेषाधिकार हनन नोटिस का जवाब देने के लिए 7 दिन का समय दिया गया। नोटिस उनके इस महीने की शुरुआत में विधानसभा में जो भाषण दिया गया था उसके कारण जारी किया गया है। तो वहीदुर रहमान परा जो कि पहली बार विधानसभा सदस्य बने हैं और National कॉन्फ्रेंस के विधायक नजीर अहमद खान ने विशेषाधिकार हनन का आरोप इन पर लगा दिया है। और इसके साथ ही बताते चलें कि 8 नवंबर 2024 को लेफ्टिनेंट गवर्नर के संबोधन पर धन्यवाद प्रस्ताव पर अपनी टिप्पणी करते हुए उनके खिलाफ कुछ आरोप लगाए और अपमानजनक टिप्पणियां की गई थी। और इस संदर्भ में मामले को विधानसभा अध्यक्ष के पास प्रस्तुत किया गया था, जिन्होंने आप देखिए वहीदुर रहमान परा से पहले उनके बयान पर टिप्पणी मांगने की इच्छा व्यक्त की। और Jammu Kashmir में विधानसभा सचिवालय के जो उप सचिव हैं काजी मुश्ताक अहमद, उन्होंने यहां देखा था आपने कि मंगलवार को पारा को एक पत्र भेजा और उसके बाद 7 दिन का उनसे जवाब देने का समय जो है उन्हें दिया गया था कि 7 दिन के अंदर अंदर अपना जवाब जो है वो तलब किया जाए ताकि इसे विधानसभा अध्यक्ष के समक्ष रखा जाए। तो फिलहाल बड़ी अपडेट जहां पर विधानसभा में विवाद हुआ और उसके बाद विशेषाधिकार हनन यहां पर आरोप जो है वो लगा दिया गया और उसके तहत यहां पर कार्रवाई की जाएगी। आपको बताते चले कि यहां पर विशेषाधिकार हनन होता क्या है। देखिए, जब कोई व्यक्ति या प्राधिकरण व्यक्तिगत रूप से संसद में सदस्य हो और सामूहिक रूप से सभा के किसी विशेषाधिकार और अधिकार को अवहेलना करने की कोशिश करता है, अधिकार की अवहेलना करता है, तो उन्हें चोट पहुंचाता है, तो इसे विशेषाधिकार का उल्लंघन कहा जाएगा। सदन के दौरान अगर कोई सदस्य ऐसी टिप्पणी करता है जो संसद की गरिमा को ठेस पहुंचाती है और ऐसी स्थिति में उस सदस्य पर यहां संसद की अवमानना और विशेषाधिकार हनन के तहत कार्रवाई की जा सकती है, जो अब आप देखिए वहीदुर रहमान परा पर की जा सकती है, क्योंकि 7 दिनों के अंदर अंदर उन्होंने अपना जवाब यहां पर तलब करना है। लेकिन फिलहाल नियम कानून जरा समझना जरूरी है कि लोकसभा नियम पुस्तक के जो अध्याय 20 में नियम संख्या 222 लिखी गई है, उसके बाद राज्यसभा की भी नियम पुस्तिका के अध्याय, ये इसलिए बताना जरूरी है कि आखिर कार्रवाई किस तरह से होगी। देखिए, अध्याय 16 में नियम 187 है, विशेषाधिकार को नियंत्रित करता है और इसके अनुसार सदन का जो सदस्य अध्यक्ष या सभापति की सहमति से एक प्रश्न उठा सकता है जिसमें सदन का या किसी समिति के विशेषाधिकार के उल्लंघन का मामला शामिल हो। अब ये बड़ी कार्रवाई यहां पर पीडीपी पार्टी पर हो सकती है, लेकिन पहले इन्हें जवाब देना है। वहीदुर रहमान परा किस तरह से अपनी बात रख रहे हैं, जरा सबसे पहले वो सुन लीजिए, फिर पैनल की ओर चलते हैं।
अभी वो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का नोटिस देखा जो असेंबली के स्पीकर साहब ने निकाला है। अनफॉर्चुनेटली ये सरकार लोगों का मैंडेट लेकर लोगों को आवाज़ देने के लिए निकली है। पिछले 5-6 सालों में यहाँ जो घुटन का माहौल था कि लोगों को लगे हमें हमारी आवाज़ को कोई खतरा या खदशा नहीं है, लेकिन अब हम जब अपोजिशन में रह के यही बात असेंबली में करना चाहते हैं या कोशिश करते हैं कि असेंबली में लोगों की आवाज़ पहुँचे या उनके जो लोगों की जो एस्पिरेशंस है, सेंटिमेंट्स है, वो यहाँ की असेंबली तक पहुँचे, तो हमने कोई ऐसी गलती तो की नहीं। और 370 पे बात की, वो स्पीकर साहब ने कहा हमने सुना ही नहीं। फिर हमने 2 बार नोटिस दिया, 2 बार रेजोल्यूशन दिया, एक बार अमेंडमेंट दी, उसको कहीं एक्नॉलेज ही नहीं किया, उस फाइल को ही, उस डॉक्यूमेंट को ही गायब किया है। तो अनफॉर्चुनेटली अगर गवर्नमेंट सिंसियर है तो कम से कम अगर बाहर कुछ नहीं, सड़कों पे नहीं, इस वक्त भी नौजवानों के खिलाफ पब्लिक सेफ्टी एक्ट लग रहे हैं, कोई मजम्मत नहीं हुई उनके यहाँ से। और हम लोग भी वहाँ पे कोशिश करें।
फिलहाल वहीदुर रहमान परा को आप सुन रहे हैं किस तरह से वो अपनी दलील पेश कर रहे हैं, लेकिन कार्रवाई यहां पर किस तरह की होगी अब इसी पर चर्चा करना जरूरी है। National कॉन्फ्रेंस पार्टी से इफ्रा चांद हमारे साथ जुड़ गई हैं, बहुत बहुत स्वागत इफ्रा जुड़ने के लिए। रजत रंधावा है पीडीपी पार्टी से, आपका भी स्वागत। आदर्श गुप्ता है हमारे साथ, वरिष्ठ पत्रकार हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत जुड़ने के लिए। इफ्रा, सबसे पहले तो मैं आप ही के पास आऊंगी। वहीदुर रहमान परा को आपने सुना, वो कह रहे हैं कि इस तरह से ब्रीच प्रिविलेज को लेकर जिस तरह से बात हो रही है, विशेषाधिकार हनन को लेकर बात हो रही है, इतनी बड़ी गलती तो नहीं की है।
जी देखिए, पहली बात तो वहीद परा साहब इतनी सफाई से झूठ बोलते हैं कि इंसान को समझ नहीं आता इंसान शुरू कहाँ पे करे उनकी सफाई का, उनके झूठ को सच करना।
हम्म
चलिए, पहली बात, वो कहते हैं कि 370 का रेजोल्यूशन उन्होंने पास किया, उसकी वजह से इस तरह से बात सामने रखी जा रही है कि 370 का कोई रेजोल्यूशन रखा गया, उसकी वजह से ब्रीच ऑफ नोटिस आया गया। तो ये जो है ये सरासर झूठ है।
हम्म
जो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का उनको नोटिस इसलिए दिया गया है क्योंकि हमारे एक एमएलए नजीर गुरेजी साहब ने तकरीर की। नजीर गुरेजी साहब ने जब अपनी तकरीर खत्म की, वहीदुर रहमान परा साहब जो हैं बिल्कुल इसी तरह से खड़े हुए और कहा कि आपने ऐसा क्यों बोला, जो चीज उसके तकरीर में नजीर गुरेजी साहब की तकरीर में थी ही नहीं।
हम्म
नजीर गुरेजी साहब ने कहा कि आप मेरी तकरीर को वापस, क्योंकि वहीदुर रहमान परा को लगा था कि असेंबली में भी झूठ बोलेंगे तो किसी को समझ ही नहीं आएगा हो क्या रहा है।
हम्म
तो नजीर गुरेजी साहब उठे और उन्होंने कहा मेरी तकरीर को सामने रखा जाए, और वहीदुर रहमान परा ने यहाँ असेंबली में झूठ बोला कि मैंने इससे बात की, प्लीज ये सारा मामला सामने किया जाए।
हम्म
उसी मामले में जो नजीर गुरेजी साहब हैं उन्होंने एक नोटिस जो है स्पीकर को दिया, एक रिक्वेस्ट दिया कि वहीदुर रहमान ने जो सदन है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, उसके प्रिविलेजेस का ब्रीच किया है क्योंकि उन्होंने उनके बारे में झूठ बोला है।
हम्म
यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे, जो यहाँ पे उन्होंने इंटरव्यू दिया, कहीं पे नजीर गुरेजी साहब की बात नहीं हुई, कहीं पे इस बारे में बात नहीं हुई कि ये ब्रीच ऑफ प्रिविलेज जो है ये उनके वहां पे झूठ बोलने के इल्जाम पे है।
रजत जी, जवाब दीजिए।
यहाँ पे भी झूठ बोलते हैं, वहां पे भी झूठ बोलते हैं, तो समझ नहीं आ रहा करें क्या।
वो कह रहे हैं कि झूठ बोला गया है जिसके बाद कार्रवाई होना तो लाजमी है। ठीक है, जवाब दीजिए रजत जी। आवाज आ रही है रजत जी? एक बार इनकी आवाज को चेक कर लीजिए प्लीज, आवाज नहीं आ रही है। अनम्यूट कीजिए रजत जी, बोलिए, जवाब दीजिए।
जी, ये आपको आवाज आ रही है?
वो कह रहे हैं कि झूठ बोला गया है जिसकी वजह से कार्रवाई होगी।
गांधी जी को शायद मैं बताता चलूं कि इनको खुद भी इस मसले के बारे में नहीं पता। जो सदन की जो कार्रवाई हुई थी वो सिर्फ National कॉन्फ्रेंस या पीडीपी या आपने या हमने नहीं, वो तो पूरी दुनिया ने देखी। National कॉन्फ्रेंस के जो स्पीकर साहब हैं और National कॉन्फ्रेंस की जो कायद और जो लीडरशिप है, उन्हें तो पूरी दुनिया के सामने ये झूठ बोल के झूठ एक बोला।
आवाज नहीं आ रही है रजत जी। आदर्श जी, आप ही के पास आऊंगी। जिस तरह से आप देखिए विशेषाधिकार हनन को लेकर बात हो रही है, वहीदुर रहमान परा कह रहे हैं कि लोगों की आवाज को बुलंद करने की कोशिश की जा रही थी, कोई बड़ी गलती नहीं है, लेकिन National कॉन्फ्रेंस कह रही है कि जो तकरीर दी गई उसे तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश, झूठ बोलने की कोशिश की गई, जिसके बाद कार्रवाई अमल में लाई जा रही है।
जी।
तो इसमें कौन सी बड़ी बात है?
अच्छा जी, इसमें एक चीज समझने की बात है, परा साहब पहली बार असेंबली में आ गए हैं, उन्होंने पता होना चाहिए कि लाल चौक और असेंबली में फर्क है। लाल चौक में आप क्या बोल रहे हो, असेंबली में आप क्या बोल रहे हो, उस पर आपकी आवाज जो है वो सारी दुनिया देखेगी और उसका रिकॉर्ड होगा। अभी इन पे जो एलिगेशन लगाया है इसका तो नोटिस ही गया है। इस नोटिस को लेके बाबा वेला बहुत खड़ा कर दिया इन्होंने। नोटिस का जवाब जाएगा, ये अंडर सेक्रेटरी की तरफ से या कोई नोटिस उनको भेजा गया। जब गुरेजी साहब ने कहा, स्पीकर साहब कहा कि इन्होंने प्रिविलेज मोशन को पेश किया तो उनका नोटिस किया और 7 दिन इनको मिले हैं, 7 दिन में जवाब देंगे। अगर लगेगा स्पीकर साहब को लगेगा कि हाँ ये इस पे प्रिविलेज मोशन बनता है या नहीं बनता है, वो तो उसके बाद की बात है। और अभी से ये जो बातें कह रहे हैं इस बातों को थोड़ा समझना पड़ेगा कि मोशन के बारे में, या असेंबली के चीजें के बारे में, या असेंबली के तौर तरीकों के बारे में, ये सब चीजें जो है ये जरूरी नहीं है कि जो बात आप बाहर करते हैं उसी ढंग से उसी को असेंबली के अंदर करो। जब भी हमने असेंबली का देखा, इसका हमेशा वहां पे कुछ ना कुछ इस तरीके की बातें होती रही हैं कि लोग परेशान, देखने वाले लोग उम्मीदें लगा के बैठे होते हैं कि हमने अपना रिप्रेजेंटेटिव चुन के भेजा है, हमारी कोई बात वहां पे होगी, और वहां पे क्या कुछ होता रहा वो पिछले 8 दिनों में, 8 दिन की असेंबली में भी आपने देख लिया।
रजत जी जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं रूल रेगुलेशंस को फॉलो करने की जरूरत है, जरूरी नहीं है कि लाल चौक में आपने क्या कहा वही बातें आप यहाँ असेंबली के अंदर भी करेंगे।
इस बात को लेके इसका भी जिक्र आया, इस बात का प्रिविलेज मोशन पेश किया गया, अब उनको नोटिस गया है, नोटिस का
पहले तो ये समझ होनी चाहिए कि असेंबली के अंदर गरिमा को बनाए रखने के लिए किस तरह से काम किया जाना चाहिए।
वही मैंने कहा लाल चौक और असेंबली में बहुत फर्क है, उसको समझना बहुत जरूरी है।
रजत जी आवाज आ रही है क्या?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल आवाज आ रही है।
तो जवाब दीजिए प्लीज, आपको सिर्फ कैमरा पे थोड़ी बैठना है, जवाब भी देना है।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि गुप्ता साहब ने बड़ी दो तीन बातें बहुत अच्छी की, पर मुझे लगता है लोगों के हकों की आवाज बनके जो हमारे विधायक जो चुन के आए हैं पुलवामा से वहीदुर रहमान परा साहब, उन्होंने तो कुछ गलत नहीं बोला, ना ही कुछ उन्होंने तो सिंपल से National कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप से और स्पीकर साहब से ये चीज पूछी कि जो वादे आपने किए थे इलेक्शन मैनिफेस्टो में, वो आप उसके बारे में अपना क्या स्टैंड है। जब हम इन्होंने बात की कि हमारे रेजोल्यूशन जो हमारा फर्स्ट डे को पास किया गया, उसमें तो हमने तो दफा 370 की ही बात करनी क्योंकि वो हमारा इलेक्शन का मंशूर था। अब National कॉन्फ्रेंस का इतिहास रहा है लोगों के साथ झूठ बोलने का। इनके स्पीकर साहब और National कॉन्फ्रेंस के जो सीएम साहब उनके बीच में खुद का तालमेल नहीं है। National कॉन्फ्रेंस के जो स्पीकर साहब उन्होंने खुद कंफेस किया था कि जब ये वहीदुर रहमान परा बात कर रहा था तो मैंने उनकी बात नहीं सुनी। अगर आपने बात ही नहीं सुनी तो आज ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का नोटिस उनको किस बात का दिया गया? ये गुंडागर्दी करते हैं, लोगों की आवाज को दबाना चाहते हैं और
अरे यार
एक सेकेंड,
इससे ज्यादा उम्मीद इनसे तवक्को कुछ नहीं रखा जा सकता।
चलिए इफ्रा जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं कि आवाज को दबाने की कोशिश हो रही है, जो बिल्कुल भी
लेकिन उनकी जो अपनी
देखिए,
बर्दाश्त नहीं होगा।
अपनी अपनी स्पीच है, जो स्टेटमेंट दे रहे हैं, उसमें तो ये इनकी बात नहीं कर रहे, वो तो कह रहे हैं कि जमात के बारे में कुछ कहा, मुफ्ती साहब के बारे में कुछ कहा, इन बातों को लेके वो अपनी स्टेटमेंट दे रहे हैं ना बाहर।
एक सेकेंड आ रही हूँ आदर्श जी वापस आपके पास।
तो कुछ भी अगर स्पीकर साहब ने नहीं सुना तो रिकॉर्ड है हर चीज।
आदर्श जी एक सेकेंड, इफ्रा जवाब दीजिए। आदर्श जी एक सेकेंड वेट कीजिए प्लीज। आदर्श जी एक सेकेंड, हाँ
देखिए प्रॉब्लम ये है कि जो हमारे यहाँ पे पीडीपी के स्पोक्स पर्सन बैठे हैं, या तो इन्हें पता ही नहीं है कि इन्हें वहीदुर रहमान को किस बात पे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का नोटिस दिया गया, या तो इन्हें ये सच में बिल्कुल नहीं पता है कि क्यों ऐसा हुआ है, या तो ये भी झूठ बोल रहे हैं।
देखिए, मैंने पहले कहा ना National कॉन्फ्रेंस का इतिहास, ये
वहीदुर रहमान पर ये कह रहे हैं कि हमको किस बात पे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, हमको किस बात पे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का नोटिस मिला, जबकि 370 की बात आपने सुनी ही नहीं। 370 की जो आपने पहले तो 370 जो रेजोल्यूशन आपने लाया था उसमें 370 कहीं लिखा ही नहीं था, जो पहला रेजोल्यूशन लाया उसको साइड पे रखिए। आपको ब्रीच ऑफ प्रिविलेज नोटिस जो है ये स्पीकर साहब की तरफ से नहीं, एक राइवल एमएलए की तरफ से गया है, क्योंकि आप लोगों ने, उसने एक स्पीच दी मुफ्ती मोहम्मद सईद के खिलाफ और जमात इस्लामी का उन्होंने एक बैकग्राउंड दिया था, उसमें वहीदुर रहमान साहब खड़े होके उन्होंने कहा कि आपने जो ये चीजें बोली ये गलत है। तो उसमें गुरेजी साहब ने बोला कि मैंने तो ये बोला ही नहीं। वहीदुर रहमान साहब को शायद ये नहीं पता था कि असेंबली में आप झूठ नहीं बोल सकते, ये टेलीविजन नहीं है, ये लाल चौक नहीं है, आप झूठ बोलेंगे और निकल जाएंगे और किसी एमएलए की स्पीच पे झूठा इल्जाम लगाएंगे।
चलिए रजत जी, ठीक है रजत जी,
उन्होंने कहा कि मेरी स्पीच को आगे की, गुरेजी साहब ने कहा कि मेरी स्पीच को आगे लाया जाए और इस पे एक कार्रवाई हो कि मुझ पे ये झूठा इल्जाम क्यों लगाया गया।
ठीक है, अब तो कार्रवाई को लेकर भी बात करना जरूरी है। रजत जी जल्दी से जवाब दीजिए। ठीक है इफ्रा, आवाज नहीं आ रही है रजत आपकी, अनम्यूट कर लीजिए रजत जी। आदर्श जी एक बार चेक कर लीजिए प्लीज, ये रजत जी की आवाज नहीं आ रही है। पीडीपी की प्रवक्ता की आवाज पूर्ण तरीके से नहीं पहुंच रही है जो पहुंचनी चाहिए। आदर्श जी आप ही को रोल प्ले करना पड़ेगा अब, ऑपोजिशन का भी और सरकार का भी, क्योंकि जिस तरह से कार्रवाई की बड़ी बात देखने को मिल रही है, क्या लगता है कि अगर विशेषाधिकार हनन को लेकर कार्रवाई होती है तो फिर किस तरह की कार्रवाई हो सकती है?
देखिए, दो तरह के स्टेटमेंट परा साहब के आ रहे हैं ना। एक तो ये अभी इनके जो स्पोक्स पर्सन है पीडीपी के, वो बैठे हुए यही कह रहे हैं कि 370 पे बात की है, 370 पे बात की है, लेकिन एनसी की जो प्रवक्ता है वो बता रही है कि नहीं, 370 भी जमात के बारे में, मुफ्ती साहब के बारे में उन्होंने कुछ बात कही, उसको लेकर बात सारी हुई।
हम्म
और ये बार बार इनकी स्टेटमेंट जो बाहर आ रही है वो भी तो परा साहब यही कह रहे हैं, कह रहे हैं अगर आप जमात के बारे में कुछ बोलेंगे, जब मुफ्ती साहब के बारे में बोलेंगे तो आप चुप क्यों रहेंगे, क्यों हम चुप क्यों रहेंगे, आप बोलेंगे।
हम्म हम्म
मतलब इसका मतलब है प्रिविलेज मोशन जो लाया गया है उसमें कि इन बातों को देखते हुए लाया गया ना उसने, अगर उन्होंने कुछ कहा है तो उसका है, अगर ये जो बात नहीं है, बाकी ये बात तो मानने वाली होती नहीं कि स्पीकर ने सुना नहीं या देखा नहीं है, नहीं, वो तो हर चीज रिकॉर्ड हो रही है। आजकल तो आपका वहां पे दूरदर्शन का कैमरा है, वो हर चीज रिकॉर्ड कर रहा है, बाकी लिखा जाता है, हर चीज रिकॉर्ड में आती है, तो पता चल जाता है क्या बात हो क्या नहीं बात हुई है।
हम्म हम्म
अब देखना कि इनका जवाब इनकी तरफ से क्या, क्या जो स्टेटमेंट जो है बाजार में खड़े होकर अपनी जो उनके अपने वोटर्स हैं जो उनको जो सुना रहे हैं, या यही स्टेटमेंट उनका जवाब के तौर पर लिख के देते हैं तो कार्रवाई इन पे हो सकती है।
हम्म। लेकिन आदर्श जी, सवाल यहाँ पर यह है कि अगर चुनकर आए हैं नेता, चुनकर अगर असेंबली तक पहुंचे तो लोगों के काम के लिए पहुंचे कि अपनी वहां पर जातिगत लड़ाई को लेकर पहुंचे?
कार्रवाई तो
आपको नहीं लगता है कि समय बर्बाद करने की कोशिश होती है इस तरह से?
आशा जी, ये बहुत जल्दी भुलाना मुश्किल हो जाता है। या जिस पार्टी की सत्ता यहाँ रही है, चाहे वो बीजेपी के साथ मिलकर रही है और पहले भी रही है, आज वो 3 पे आ जाए तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
हम्म
और उसको अपने आप को जिंदा रखने के लिए उसको असेंबली के अंदर और बाहर शोर करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ बोलना पड़ेगा ताकि लोगों को बता सके चाहे हम 3 हैं लेकिन फिर भी किसी से कम नहीं है।
हम्म
ये तो एक राजनीतिक चाल है, ये तो जो सोची समझी की स्कीम होती है, चलते हैं, ये चलता ही रहेगा।
हम्म
ये तो जब तक असेंबली लगेगी तब तक ये चीजें नाटक चलते ही रहेंगे, कुछ ना कुछ बोलते रहेंगे। लोगों की बातें करनी चाहिए। लोग भी, मैंने वही कहा ना, लोग इसी उम्मीद के बैठे होते हैं कि हमारे बारे में बात किया। आपके ही चैनल में हम देख रहे हैं लोग चिल्ला रहे हैं, कहीं पानी नहीं है, कहीं रोड नहीं है, कहीं कोई चीज नहीं है, अगर मिल भी रहा है पानी, गंदा पीने के लिए पानी मिल रहा है, ये सब चीजों को लेके कोई बातचीत हुई नहीं।
हम्म।
8 दिन में सिवाय एक दूसरे में झगड़ने के, एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाने के, 6 साल के बाद आपको मौका मिला है असेंबली का मौका मिला है तो कम से कम उसको।
इफ्रा जवाब दीजिए, लोग आज मूलभूत सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं जिस पर चर्चा होनी चाहिए असेंबली के अंदर, लेकिन वहां पर इस तरह से ब्रीच प्रिविलेज को लेकर बात हो जाती है, विशेषाधिकार हनन को लेकर कार्रवाई की बात हो जाती है, तो ये तो पूरी असेंबली इसी तरह से हंगामे की भेंट ही चढ़ती चलेगी।
जी देखिए, यही तो हम चाहते हैं कि असेंबली में जो है तमीज से सभी एमएलएज बैठ के बात करें, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज की बात करें।
जी
हमने देखा दो चीजें हैं, बीजेपी के विधायक, क्योंकि उस दिन मैं असेंबली में खुद बैठी थी जिस दिन ये सब कुछ हुआ, बीजेपी के विधायक जो टेबल्स हैं उस पे चढ़ गए और उस पे चढ़ के बीजेपी के विधायकों ने कहा हम तो इस असेंबली को चलने ही नहीं देंगे।
नहीं, आज बीजेपी के विधायकों की बात नहीं हो रही है ना, आज तो वहीदुर रहमान परा पर जो ब्रीच प्रिविलेज हुआ है उस पर बात हो रही है ना इफ्रा।
साफ साफ तौर पे स्पीकर को उसके मुंह पे जी। अब मैं आपको वहीद परा साहब की बात, मैं दोनों की बात कर रही हूँ। मैं कह रही हूँ जो असेंबली में हंगामा हो रहा है, पहले तो बीजेपी के एमएलए ने बोला हम इसको चलने ही नहीं देंगे। उसके बाद जब उनको निकाला गया हंगामे के बाद, वहीद परा साहब उठते हैं, नजीर गुरेजी साहब तकरीर करते हैं, उनको लगता है कि टेलीविजन में पीआर मेरा कैसे बढ़ेगा, ये आगे पूरा वो अपना पीआर करने के लिए लोगों की बात नहीं होती, तमीज से बहुत अच्छी बात होती, लेकिन लोगों की बात कर।
चलिए ठीक है, ठीक है इफ्रा, रोकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द वापस लौटेंगे। चलिए सीधा आदर्श जी, मैं आप ही के पास आऊंगी। जिस तरह से आप विशेषाधिकार हनन की हम बात कर रहे हैं, लड़ने लड़ाने के लिए नहीं है जो मैं डिटेल देख रही हूँ, हितों के संरक्षण के लिए यह अधिकार दिया गया है, लेकिन आपको क्या लगता है कि असेंबली के अंदर इसका किस तरह से उपयोग जो है वो किया जा रहा है?
अच्छा जी, इसका बहुत बार उपयोग या दुरुपयोग भी किया जाता है, ऐसी कोई बात नहीं है जैसे जैसे समय है। लेकिन अभी जो Jammu Kashmir के हालात थे, Jammu Kashmir में एक बहुत देर के बाद हमें असेंबली मिली है और वो बहुत हमने उम्मीदें लगाई हुई थी कि असेंबली में हमारे कुछ काम होंगे। लोग मजबूर हो चुके थे कि इस एलजी हुकूमत से कि किसी ना किसी तरीके से हमारे रिप्रेजेंटेटिव हमारी बात सुने, हमारे काम हो। लेकिन आते ही इन्होंने जो 8 दिन में यहाँ पे तमाशा किया, उसको लेकर एक निराशा लोगों के हाथ में लगी, चाहे वो पीडीपी की बात करें, चाहे हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें, दोनों की तरफ से ही, चाहे कुछ भी आप कह लें, लेकिन दोनों की तरफ से एक निराशाजनक जो इनका वहां पे परफॉर्मेंस रही वो अच्छी नहीं थी, लोगों के नजरों में ठीक नहीं थी। तो इसको लेके अगर प्रिविलेज मोशन जो लाया गया है, अगर इनके रिप्लाई उनको लगता है कि क्या नाम स्पीकर साहब को कि इन्होंने नहीं कोई ऐसी बात नहीं करती, नहीं तो इस पे एक्शन लिया जा सकता है। इस वक्त तो असेंबली नहीं चल रही, अगर असेंबली चल रही होती तो उन्हें बाकी सेशन से बाहर किया जा सकता था, और हो सकता है बड़े से बड़ा एक्शन ले तो उनकी बाकी सदस्यता भी रद्द की जा सकती है।
नहीं, राफेल मुद्दे को लेकर अगर हम बात करें आदर्श जी, तो राहुल गांधी पर भी तो विशेषाधिकार हनन को लेकर कार्रवाई हुई थी, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
उन्हें
अगर आप लोगों की तरफ से गलती हुई है तो आप इसके दोषी यहाँ पर पाए जा सकते हैं, लेकिन अगर नहीं की है तो क्लीन चिट भी मिल सकती है, कोई बहुत बड़ी बात तो नहीं है।
इनको माफी का भी मौका।
रजत जी, आपको नहीं लगता है कि लोगों के लिए जो काम करने की जरूरत है, क्योंकि फिलहाल आपके पास 3 सीटें हैं, लेकिन इस तरह से असेंबली का अगर समय बर्बाद करेंगे तो फिर कैसे चलेगा? रजत जी।
जी, पहले तो मैं माफी चाहूंगा कि नेटवर्क इशू की वजह से ये वीडियो कॉल जो है डिस्कनेक्ट करना पड़ा।
देखिए, आप संख्या पे मत जाइए। अगर लोगों के हक की बात करने के लिए अगर एक भी अगर हमारा एमएलए अवेलेबल है तो हम हमेशा Kashmir के लोगों की नुमाइंदगी के लिए ही बात करेंगे।
एक सेकेंड आ रही।
बट हैरानी इस बात की होती है कि असेंबली को लगे आज तो 20 से ज्यादा दिनों को तो ये जो आज जो नोटिस निकाला गया है आज ही क्यों, इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण ये है कि National कॉन्फ्रेंस अपनी असलियत लोगों को दिखाना चाहती है गुंडागर्दी करके। National कॉन्फ्रेंस जो असल मुद्दे हैं Kashmir को उसको दबाना चाहती है। मुझे तो यहाँ तक ये लग रहा है कि National कॉन्फ्रेंस जो है वो बीजेपी का बी पार्ट बनने की कोशिश कर रही है।
इफ्रा, जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं बीजेपी की बी टीम बन रही है National कॉन्फ्रेंस और मुद्दों को भड़काने की कोशिश हो रही है।
जी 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 नहीं, इनको शायद अपना इतिहास याद आ रहा है, इनको शायद अपने 2014 का जो इन्होंने कांड किया था, इनको लगता है कि जो इन्होंने किया है सभी लोग वही करेंगे। बिल्कुल भी नहीं। National कॉन्फ्रेंस को अगर बीजेपी से हाथ मिलाना होता, आज हम लोगों ने बीजेपी को ऑपोजिशन में ना बिठाया होता। जो वादा हम लोगों ने इलेक्शन के वक्त किया था कि बीजेपी को ऑपोजिशन में बिठाएंगे, आज तक उनको ऑपोजिशन में बिठाए रखे हैं। ये National कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी नहीं है कि 2014 की तरह पहले कहेगी उनको बाहर करेंगे, फिर 14 में उनको लाएंगे और उसके बाद आर्टिकल 370 को तोड़ेंगे। दूसरी बात, आप कहते हैं कि जो असेंबली में वक्त कौन जाया कर रहा है। असेंबली जो होती है वो लोगों की बात करने के लिए होती है, असेंबली हीरो बनने के लिए नहीं होती और अपना पॉलिटिकल करियर बनाने के लिए नहीं होती। तकरीरें तो आप यहाँ कर सकते हैं, लाल चौक में कर सकते हैं। वहीद परा साहब ये बीजेपी के जो विधायक है, इनको लगता है, देखिए अभी वहीद परा साहब और ये जो बीजेपी के इनके विधायक हैं, इनको लगता है असेंबली में हंगामा करके ये लोग हीरो बन जाएंगे और लोगों की बात नहीं करेंगे, उससे लोगों को नुकसान होता है और इनको लगता है कि उनको मीडिया अटेंशन की वजह से जो है बहुत फायदा मिलता है और मीडिया अटेंशन मिलती है।
रजत जी जवाब दीजिए।
तीसरी बात, ये जो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज नोटिस है, आप बार बार गूगल करके देखिए, ये
रजत जी जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं मीडिया अटेंशन के लिए इस तरह से बातें होती हैं। ठीक है। आदर्श जी, मीडिया अटेंशन को लेकर इफ्रा बात कर रही है, वो कह रही है कि मीडिया अटेंशन के लिए इस तरह से कार्रवाई होती है, बातें होती हैं।
अच्छा जी, इसमें सच्चाई भी तो है कि इसमें कोई गलत बात नहीं है। ये सच है कि जो भी वहां पे बोलता है उसका ध्यान कैमरे की तरफ ज्यादा होता है, लोगों की तरफ शायद कम होता है, क्योंकि बहुत देर के बाद असेंबली के अंदर पहुंचे हैं ना, ये बात भी सही है। लेकिन इसके साथ साथ आप कुछ भी करें, मीडिया की टेंशन तो आपको मिल ही जाएगी। जब आप लोगों की बात करोगे तब भी मिलेगी, जब आप लड़ाई करोगे तब भी मिलेगी, लेकिन कम से कम इस बात का तो ध्यान रखना चाहिए। बाकी ये बहुत बड़ी बात नहीं है, जिस तरह से आपने अभी कहा है कि राहुल गांधी को भी ये नोटिस मिला था, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये एक नोटिस है। ये तो असेंबली सेशन में कोई ऐसा सेशन नहीं हमने देखा जब कब किसी ना किसी को ऐसा मोशन में ना लाया गया हो, जो नोटिस ना मिला हो। तो अगर वो उसका एक जवाब दे देते हैं, हो सकता है उनके ऊपर कोई कार्रवाई ना, स्पीकर सेटिस्फाइड हो जाए। अगर हो भी छोटी मोटी तो कह भी सकते हैं। अभी माफीनामे में भी बात खत्म हुई थी, मैं इस गलत मैं अगर कहने में कोई ऐसी बात हुई है तो उसे अपोलोजाइज करते हैं। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है जिसको लेके कि हुआ बचाया जाए। लेकिन मेन जो चीज है कि लोगों की नजरें जो आपके ऊपर गड़ी हुई हैं वो कुछ और चीजों के लिए गड़ी हुई हैं।
लेकिन पीडीपी पार्टी तो आरोप लगा रही है इफ्रा, वो कह रही है कि National कॉन्फ्रेंस पार्टी तो गुंडागर्दी कर रही है।
वो यहाँ पर ये नहीं है कि आप किसी जमात को लेके वहां पर लड़ाई करें, किसी शख्स को लेके।
ये अब ये दोनों सियासी पार्टियां आपस में कुछ भी कह सकती हैं, इनका तो
ठीक है आदर्श जी। इफ्रा, ठीक है इफ्रा, जवाब दीजिए।
जी जी,
आपने सुना अभी कि स्पोक्स पर्सन क्या कह रहे थे, वो कह रहे हैं कि National कॉन्फ्रेंस तो गुंडागर्दी कर रही है।
पहली बात तो ये जो नोटिस है, जी जी, ये देखिए इनका यही मुद्दा है ना कि झूठ बोलेंगे। पहली बात, ये जो नोटिस इनको दिया गया है, ये नोटिस स्पीकर साहब ने नोटिस इसलिए नहीं दिया है कि उनको उनकी अपनी मर्जी है राथर साहब की नोटिस देने की। एक एमएलए नजीर अहमद गुरेजी, जिनको अपने लोगों ने चुना है, उन्होंने स्पीकर को लेटर लिखा है कि उनकी तरफ से एक ब्रीच ऑफ प्रिविलेज जो है मोशन पास किया जाए। तो उसमें स्पीकर का काम एज अ जज है कि दूसरी पार्टी को बोले कि आपका इस बारे में क्या ख्याल है। स्पीकर जो है इसमें एक आर्बिट्रेटर की तरह, एक जज की तरह बैठे हुए हैं। ये जो चल रही है आपस में जंग, ये नजीर गुरेजी और वहीद पर्रा की है, ये दो एमएलएज आपस में लड़ रहे हैं।
तो पर्सनल लड़ाई जो है आदर्श जी, वो इस तरह से प्लेटफॉर्म पर लाने की जरूरत क्या है?
स्पीकर जो है उसका काम है दोनों को नोटिस देना।
वहां पर आम जनता की भलाई के लिए बात करने की जरूरत है।
जी बिल्कुल, ये बिल्कुल हम वही कहते
आदर्श जी।
नहीं,
हैं कि पर्सनल लड़ाई नहीं होनी चाहिए, इसी वजह से वहां लोगों की बात होनी चाहिए, ना कि आप ये मत बोलिए, आप मुफ्ती मोहम्मद सईद के खिलाफ मत बोलिए।
ठीक है आदर्श जी,
आप कौन होते हैं मुफ्ती मोहम्मद सईद के खिलाफ कोई तकरीर
बिल्कुल सही कह रहे हैं कि कब से
ठीक है इफ्रा।
करेगा, आप कौन होते हैं उसमें?
नहीं, अगर यही बात है, अगर
रजत हैं क्या?
असेंबली के बाहर भी करते हैं और वो असेंबली के बाहर अपनी कुछ ऐसी बात करते, स्टेटमेंट देते, तो वो भी मीडिया में आता। वो क्या आजकल नहीं आ रहा?
ये नोटिस कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी, इतनी बड़ी खबर नहीं थी, पर सवाल यह है कि असेंबली के अंदर अगर आपको चुनकर भेजा गया है तो गरिमा का ध्यान आपने रखना है, लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि आम जनता की भलाई के लिए चुनकर आप वहां पर आए हैं, जिस पर चर्चा करने की जरूरत है, आम जनता के मुद्दों को लेकर लड़ाई की जरूरत है, ना कि आपसी वहां पर आप देखिए इस तरह से मतभेद करने की।
आप जो बोल रहे हो नोटिस के बाद आपने जितनी स्टेटमेंट दी है सब आपके मीडिया में चल रहा है, उसमें कौन सी प्रॉब्लम है?
फिलहाल बहुत बहुत धन्यवाद इफ्रा जुड़ने का भी धन्यवाद और आदर्श जी आपका भी धन्यवाद। फिलहाल 7-7 दिन का यहाँ समय दिया गया है कि अपना जवाब तय। सवाल यहाँ पर यह उठता है कि असेंबली के अंदर आम जनता की भलाई के लिए मुद्दों को उठाने की जरूरत है, जिन मुद्दों को लेकर आप जनता के बीच में गए और जीत कर आए। फिलहाल 3 यहाँ पर आप देखिए विधायक पीडीपी पार्टी की तरफ से जीते हैं। सवाल यहाँ पर यह उठता है कि जनता की आवाज को कब बुलंद किया जाएगा और उस पर अमल किस तरह से किया जाएगा। आप देखते रहिए कार्यक्रम।